के नवार्ण मंत्र का जाप कर सकते हैं? अगर करते हैं तो क्या-क्या घटित हमारे साथ हो सकता है? आज की वीडियो इसी विषय पे है, हमारे साथ अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आएगी। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। माँ के नवार्ण मंत्र से आपको क्या नहीं प्राप्त हो सकता। इस नवार्ण मंत्र में एक ऐसी रहस्यमय शक्ति वास करती है जिसका हम लगातार उस शक्ति का जाप करते हैं, उस शक्ति की आराधना करते हैं, लेकिन शर्त ये होती है सिर्फ वो शक्ति को हमें प्रकट करना नहीं आता। मैं आपको लिख कर दे सकता हूं कि अगर आप लगातार इस नवार्ण मंत्र का जाप, आपको खुद महसूस होगा कि आपके पास जो नहीं था वो सब कुछ आपको प्राप्त होने लग गया। नवार्ण मंत्र के अंदर इतनी ऊर्जा छुपी है कि आप इस ऊर्जा को जागृत करने के लिए आपको अपने तपोबल को रझाना होगा, अंदर से और ऊर्जा को जागृत करना पड़ेगा, क्योंकि नवार्ण मंत्र कोई छोटी मोटी शक्ति नहीं है, स्वयं माँ वैष्णो माँ दुर्गा का मंत्र है। इसी आपको पता है कि वैष्णो में माँ पिंडी रूप में विराजमान है। वहां आपने देखा कि महाकाली, महालक्ष्मी, माँ सरस्वती, तीन शक्तियां जो है विराजमान है, वही वैष्णो स्वरूप है।
विराजमान।
तो इस मंत्र के अंदर नौ नौ दुर्गाओं की कृपा आपको प्राप्त होगी। इस मंत्र में ओम एम ह्रीम क्लीम चामुंडाए विच्चे, <clears throat> कोई बड़ा तंत्र अगर आपके परिवार पर किया गया होगा वो उसका खात्मा होने लग जाएगा अगर आप इस मंत्र का लगातार जाप करते हो। अगर आप इस मंत्र का लगाएगा जिसको अक्षय धन कहते हैं, उस धन से आप विजय ही प्राप्त करोगे अपने हर क्षेत्र में। तो आपको पता नहीं हो, अगर किसी ने आपके धन पर कोई बंधन कर रखा है, आपके घर में दरिद्रता का वास कर रखा है, या किसी ने आपके ऊपर कोई ऐसी मसान चुटकी छोड़ी है जिसके कारण आपकी हर क्रिया बंद हुई है, आपकी पूजा पाठ भी बंधन में है या देवी देवता भी बंधन में है, तो लगातार अगर आप इस मंत्र का जाप करोगे आपके घर में ऊर्जा अपने आप ही उत्पन्न होने लग जाएगी। क्योंकि माना जाता है कि अगर कोई भी कार्य हम लगातार करते हैं या कोई भी मंत्र, जैसे भगवान के प्रति करी हुई भक्ति कभी भी हमारी जो है विफल नहीं जा सकती, वो किसी न किसी रूप में जरूर आएगी। अब आप ये भी सोचते होगे कि क्या हमारी पूजा को कई बार कोई भक्ति बांध देता है, लेकिन नवार्ण मंत्र की शक्ति ऐसी होती है जो नव दुर्गा की शक्ति है, माँ कालका की शक्ति है और माँ चामुंडा की शक्ति है, तो ये हर चीज का भेदन है। मान लो हर चीज।
तो मेरा एक सवाल और है कि क्या अगर कोई व्यक्ति पहली बार, जैसे पहली बार नवार्ण मंत्र की पूजा करना चाहता है या जाप करना चाहता है, तो क्या वो
है?
इस मंत्र से मैंने भी बहुत कुछ प्राप्त किया है और आगे हमने जिन जिन को देखा है और जिन जिन ने इस मंत्र का जाप किया है, प्रैक्टिकल इस मंत्र की ऊर्जा जो है, अनुभव देखे हैं कि हाँ भी वाकई में इस मंत्र में वो शक्ति छुपी है जो दिखाई नहीं जा सकती, लेकिन वो कृपा जरूर आपको प्राप्त होगी।
अनुभव। तो क्या मतलब इस मंत्र का जाप करने के लिए गुरु का होना अनिवार्य होता है या वैसे भी कर सकते हैं?
देखिए, ऐसा होता है कि कई बार अगर हम किसी भी मंत्र को तामसिक युक्त से कार्य करते हैं तब गुरु का होना बहुत अनिवार्य होता है। अगर गुरु आपके हैं तो पहले गुरु की माला, गणपति जी की माला, श्री हनुमान जी महाराज को आप
नहीं, मेरा सवाल ये है कि अगर कोई, जैसे कि ये मंत्र है, अगर इस मंत्र के बारे में अपने गुरु से पूछकर अगर करना चाहते हैं तो कैसे करें? क्या उसको गुरु से पूछकर करना चाहिए?
देखिए, अपने गुरु से पूछ कर करते हो तो कई बार ऐसा होता है कि वो कहते हैं कि मेरी भक्ति मेरे गुरु की शक्ति, फुरो मंत्रो ईश्वर वाचा। गुरु की भक्ति से, गुरु की शक्ति से उस मंत्र के अंदर वो ऊर्जा समा जाती है। अगर मान लो जैसे आपको, आपको इस मंत्र के ये लगा लो कम से कम सवा पांच या सवा दस लाख जाप करने हैं और उस मंत्र से आपके सवा दस लाख जाप करने के बाद वो मंत्र प्रभावशाली होगा, लेकिन क्या पता कि मेरी भक्ति मेरे गुरु की शक्ति फुरो मंत्रो ईश्वरो वाचा, इस मंत्र के अंदर वो ऊर्जा प्रभावित कर दे कि किस पता नहीं लगे, क्योंकि गुरु अगर तिलक कर दे तब भी मंत्र की शक्ति जो है प्रभाव देने लग जाती है। हमारे शीघ्रता से शॉर्टकट कार्य भी होने लग जाता है, नहीं हो जाती है तो अपने आप ही आपके मंत्र में शक्ति प्रभाव होने लग जाती है।
शक्ति।
और जहां भी माना जाता है कि नवार्ण मंत्र का जो भी कार्य होता है, अगर हम कहीं ऐसे स्थान पर बैठ के करते हैं जहां पर, क्योंकि रात्रि का काल रात्रि पर अगर आप नवार्ण मंत्र का जाप कर रहे हो, क्योंकि ओम एम ह्रीम क्लीम, आपको पता है कि ओम एम, एम कौन होगी? माँ सरस्वती। क्लीम ह्लीम कौन होगा? आपको पता है कि हाँ भाई ओम एम ह्रीम, अब कौन है? लक्ष्मी माँ। फिर क्लीम सरस्वती, वो माँ काली, समझ गए?
चलो
तो आप माँ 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 गौरी, आपको पता है कि जब इस मंत्र की शक्ति चामुंडा, मान लो जो चामुंडा जो है जहां पर कपाल, जो कपाल धारनी है, समझ गए, तो चंड मुंड का विनाश करने वाली, दुष्टों का विनाश करने वाली, एम की कृपा प्राप्त होगी, वाणी में कृपा प्राप्त होगी, सरस्वती की कृपा प्राप्त होगी, लक्ष्मी की कृपा।
चंडमुंड
अगर सरस्वती है, याद रखना इस मंत्र में सबसे पहले आपको दे रखा है क्या? ओम महादेव की कृपा, समझ गए। उसके बाद एम, अगर सरस्वती है तो लक्ष्मी भी है, अगर लक्ष्मी है तो उसके बाद शक्ति भी है, क्योंकि ये तीनों की कृपा होनी चाहिए। वाक वाक सिद्धि होनी चाहिए, समझ गए, आपको पता है लक्ष्मी धन की प्राप्ति होनी चाहिए और शक्ति भी प्राप्त होनी चाहिए। ये तीनों जब आपको प्राप्त होने लग जाती है तो इस मंत्र में वो सब कुछ आपको प्राप्त होएगा। अब बहुत सारे व्यक्ति ये मन में विचार करे बैठे होंगे कि हमें किस मंत्र की साधना करनी चाहिए, कैसे मंत्र की साधना करनी चाहिए, लेकिन हमें पता नहीं है।
करनी चाहिए, हाँ।
मैं कहता हूं कि आप नवार्ण मंत्र को ही उठाइए।
अगर आप नवार्ण मंत्र को उठा के कार्य करोगे, इस मंत्र के अंदर वो ऊर्जा आपको मिलने लग जाएगी। मंत्र से आपको सब कुछ प्राप्त होगा, आपकी दृष्टि भी खुलेगी, आपके अंदर की जो शक्ति है वो बढ़ेगी, आपका ओरा चक्कर भी कायम रहेगा, आपका आभा मंडल मजबूत हो जाएगा, आप किसी भी नेगेटिविटी के ग्रस्त में नहीं हो पाओगे। सब कुछ आपको इस मंत्र में प्राप्त होगा।